अगर दोस्तों आप भी Facebook का password पता करना चाहते हैं और आपने काफ़ी ज़्यादा वीडियो देख ली है, फिर भी आप अपने Facebook का password पता नहीं कर पा रहे हो कि मेरी फेसबुक आईडी का पासवर्ड क्या है, तो दोस्तों यार वीडियो के एंड में एक ऐसा भी तरीका आपको बताने वाला हूँ, यानी कि बस आपको अपनी फेसबुक आईडी के नेम से आपका पासवर्ड पता चल जाएगा। यानी कि आपको बस अपनी फेसबुक आईडी का नाम पता हो और नाम डालते ही एक ऐसी वेबसाइट आपको बताऊंगा जहां पर क्या है कि आपका पासवर्ड शो हो जाएगा। फेसबुक आईडी किसी की भी हो, पासवर्ड पता कर सकते हैं। बस वीडियो को पूरा देखना होगा और इस वीडियो को लाइक करना होगा। आपसे मुझे बस यही चाहिए। सबसे पहले आपको फेसबुक को ओपन करना है और फेसबुक को ओपन करने के बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको अपनी प्रोफाइल वाले आइकन पे क्लिक करना है। साइड में आप देख भी पा रहे होंगे और यहाँ पर जैसे ही क्लिक करते हो दोस्तों तो आपके सामने एक और यहाँ पर पेज ओपन होके आ जाता है और यहाँ पर आपको दिख जाती है सेटिंग। तो दोस्तों आपको इस सेटिंग पर ही क्लिक कर देना है। तो मैंने क्या है कि यहाँ पर सेटिंग पे क्लिक कर दिया है। अब यहाँ पर आपको साफ-साफ नज़र आ जाएगा ऊपर की तरफ पासवर्ड एंड सिक्योरिटी। तो दोस्तों आपको पासवर्ड एंड सिक्योरिटी पर ही क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर जैसे ही मैंने पासवर्ड एंड सिक्योरिटी पे क्लिक किया, मेरे सामने यहाँ पर पासवर्ड एंड सिक्योरिटी दोबारा से लिखा आ चुका है। मेरी फेसबुक आईडी का लोगो यहाँ पर लिखा आ चुका है। साथ ही यहाँ पर आप देख सकते हैं पासवर्ड एंड सिक्योरिटी वाला आइकन आ चुका है। अब दोस्तों इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको ये शो हो जाएगा चेंज पासवर्ड। तो दोस्तों चेंज पासवर्ड पे क्लिक करोगे, उसके बाद में दोस्तों आपके सामने आपका जो पासवर्ड चेंज करने का तरीका आ जाएगा। अब यहाँ पर अगर आपको Facebook का password change करना है तो फेसबुक का कर सकते हो और इंस्टाग्राम का करना है तो इंस्टाग्राम का चेंज कर सकते हो या फिर पता कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने फेसबुक पे क्लिक किया। अब यहाँ पर दोस्तों आप ही के सामने ये प्रॉब्लम आ रही होगी, यानी कि यहाँ पर करेक्ट पासवर्ड डालना है, उसके बाद में आप पासवर्ड बदल सकते हैं, पासवर्ड चेक कर सकते हैं। लेकिन टेंशन मत लो यार, ये आपका भाई है ना। यहाँ पर अगर आपको करंट पासवर्ड भी नहीं पता है ना कि आपका पिछला पुराना वाला पासवर्ड क्या था, फिर भी आप नया पासवर्ड बना सकते हैं, पता कर सकते हैं, बिल्कुल पता कर सकते हैं। उसके लिए दोस्तों यार इस वीडियो को लाइक ज़रूर से कर देना। यहाँ पर एक ऑप्शन देख पा रहे होंगे फॉर्मेट एंड पासवर्ड, तो बस आपको दोस्तों इसी पे क्लिक कर देना है। अब दोस्तों मैं जैसे ही इसी पे क्लिक करता हूँ, मेरे सामने यहाँ पर तीन चार ऑप्शन आ जाते हैं। अगर आपको एसएमएस कोड ओटीपी, यानी कि अगर आपको व्हाट्सएप पर चाहिए तो व्हाट्सएप पर क्लिक करोगे। अगर आपको फेसबुक की तरफ से नोटिफिकेशन चाहिए उस पर, या फिर आप फ़ोन नंबर पर मैसेज चाहना चाहते हैं उस पर, तो मुझे व्हाट्सएप पर ओटीपी लेना है तो मैं व्हाट्सएप पे क्लिक करूंगा और कंटिन्यू पे क्लिक करूंगा। अब दोस्तों मैंने यहाँ पर कंटिन्यू पे क्लिक किया, उसके बाद में क्या है कि मेरे फ़ोन पे, मेरे व्हाट्सएप पर एक ओटीपी आ चुका है, यहाँ पर आप देख भी सकते हैं।
उसके बाद में ये इस ओटीपी को मैं यहाँ पर कॉपी करता हूँ और पेस्ट कर देता हूँ। अब दोस्तों मैंने पेस्ट किया, कंटिन्यू पे क्लिक किया और कंटिन्यू पे जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ यहाँ पर जो है कि मेरा ऑप्शन खुल के आ जाता है। अब यहाँ पर दोस्तों आप अपना जो नया पासवर्ड बनाना चाहते हैं, रखना चाहते हैं, कोई भी पासवर्ड यहाँ पर आप रख सकते हैं और वो ही आपका पासवर्ड बन जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर मैंने एक पासवर्ड डाल दिया है जो कि मैंने हाइड कर रखा है अपनी प्राइवेसी के लिए। उसके बाद में यहाँ पर आप अगर सो पे क्लिक करोगे तो आपका पासवर्ड दिख भी जाएगा। मैं सो पे क्लिक नहीं करूँगा क्योंकि ये मेरी प्राइवेसी के ऊपर है। और यहाँ पर दोस्तों आप नेक्स्ट पे यहाँ पर जैसे ही क्लिक कर देते हो तो जो आपका Facebook password है वो यहाँ पर सक्सेसफुली डन हो जाएगा। और यहाँ पर सक्सेसफुली डन होने के बाद अब आपका परमानेंट यही पासवर्ड बन चुका है। अगर आपका इतने से भी काम नहीं बनता है तो आपको लास्ट में एक काम करना होगा, हमसे आपको कांटेक्ट करना होगा। यहाँ पर आपको मेरे इंस्टाग्राम पे आपको एक मैसेज करना है और जो भी आपकी फेसबुक की प्रॉब्लम है वो मुझे आपको करनी होगी। जीमेल से भी कुछ लोग पासवर्ड करते हैं लेकिन वो तरीका सही नहीं है। आपको सिंपली ज़्यादा कुछ नहीं करना, इतने में काम नहीं हो रहा है, वैसे तो इतने में काम हो जाएगा। आपको बस मुझे मैसेज कर देना है। यहाँ पर मैं काफ़ी लोगों की हेल्प करता हूँ, यहाँ पर मैंने काफ़ी लोगों की सिम भी बंद करी है और साथ ही कई सारी हेल्प करता हूँ। जो भी जानकारी चाहिए इंस्टाग्राम पर मुझसे आप पूछ सकते हैं। वह आपको वीडियो लाइक और सब्सक्राइब।